कलश विसर्जन जैसे महत्व है कलश स्थापना का, जितना महत्व navratri के पूजन का है, व्रत का है, navratri के समाप्ति पर उतना ही महत्व है कलश विसर्जन का। navratri की शुरुआत हम कलश स्थापना से करते हैं। कलश में जल होता है, उसके ऊपर नारियल होता है। इसके साथ ही साथ हम ज्वारे भी लगाते हैं। अब navratri समाप्त होने जा रहे हैं। हम में से कईयों को ये पता नहीं होता कि कलश में जल का क्या करें, उस नारियल का क्या करें और ज्वारे जो अब इतने बड़े हो चुके हैं उनका क्या करें। कलश विसर्जन किस तिथि पर की जाती है, शुभ मुहूर्त क्या है, kalash visarjan vidhi क्या है, पूजा में अर्पण किए गए तमाम वस्तुओं के साथ क्या करें, यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। हवन संपन्न किया है, कन्या भोजन संपन्न किया है, तब जाके कलश विसर्जन किया जाता है। कलश के रूप में माता जो विराजमान है उनका विसर्जन होता है। जिस दिन आपके यहाँ परंपरा हो, जिस दिन मनाई जाती हो, उसी दिन विसर्जन कीजिए, क्योंकि सामाजिक स्थिति भी माना जाता है। नवरात्र के नौ दिन माँ दुर्गा के व्रत और पूजा पाठ करने के बाद विजयदशमी को समापन होता है। हालांकि कई यहाँ अष्टमी या नवमी के दिन व्रत खोलते हैं। अष्टमी की तिथि मंगलवार को सवेरे दस बजे सोलह मिनट से लग गई थी। ये बुधवार को दोपहर बारह बजे पचास मिनट तक रही। अष्टमी तिथि से व्रत का पारायण करने वाले इस समय तक व्रत खोल लिए। नवमी तिथि अठारह अक्टूबर को अपराह्न तीन बजे उनतीस मिनट तक है। कुछ लोग नवमी के दिन भी navratri समापन करते हैं। दशमी तिथि उन्नीस अक्टूबर के शाम के पाँच बजे सत्तावन मिनट तक है। इसी तिथि पर श्रावण नक्षत्र भी है। ये बहुत शुभ माना जाता है व्रत खोलने के लिए। दशमी पर विसर्जन के लिए शुभ मुहूर्त है सुबह के छह बजे उन्नीस मिनट से लेकर आठ बजे छियालीस मिनट तक। आपके यहाँ जिस दिन भी व्रत खोलते हो या कलश विसर्जन करते हो, इन चीज़ों का ध्यान रखिए। प्रत्येक दिन की तरह ही माता की पूजा कीजिए, उन्हें खिलाइए पिलाइए, आचमन कीजिए। ओम केशवाय नमः, ओम माधवाय नमः, ओम नारायणाय नमः। हाथ धो लिया, उसके बाद अक्षत, फूल और मिठाई हाथ में लेकर संकल्प करें। संकल्प कीजिए कि navratri समाप्ति कलश विसर्जन करेंगे। संकल्प करने के बाद हाथ में वस्तुएं माता के समक्ष रख दें। पूजा आरती करके माता के आशीर्वाद लीजिए। सबसे पहले कलश में स्थापित सभी देव देवताओं का एक अंतिम बार पूजा कीजिए। इन नौ दिन आपके पूजा ग्रहण करने के लिए और आपको आशीर्वाद देने के लिए उन सभी देव देवताओं का शुक्रिया अदा कीजिए। उनसे कहें कि अब वे अपने अपने स्थल वापस प्रस्थान करें और जब जब उनकी पूजा फिर की जाएगी तब तब वे ज़रूर आएं। इसी तरह भगवती की पूजा करें। दुर्गा सप्तशती या देवी सूक्तम का पाठ करें।
माँ भगवती से क्षमा याचना करें कि व्रत में जो भूल हो गई हो उसे क्षमा करें। माता जी का भी धन्यवाद कीजिए, वे भी आपके नौ दिन के पूजा ग्रहण की, आपके भक्ति और व्रत से प्रसन्न हुई। उनका शुक्रिया अदा करते हुए उनसे कहें कि वे अपने स्थल वापस प्रस्थान करें और अगली बार की पूजा में वे अवश्य वापस लौट आएं। Om Shreem Shreem Kloom Hoom या फिर ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे का जाप करते हुए कलश उठाएं। माता की मूर्ति या पिक्चर जिसकी आपने पूजा की उसे वापस मंदिर में अपने स्थल पर रख दें। इसी तरह गणेश जी की मूर्ति और सिंहासन को भी मंदिर में अपनी अपनी जगह वापस रख दें। ज्वारे किसी के अच्छे से ग्रोथ होती है और किसी के ना के बराबर होती है। अगर वे घने और हरियाली हों तो वह शुभ संकेत है, घर में आने वाली समृद्धि का सूचक। जैसा भी ग्रोथ हो ये आने वाले टाइम का संकेत होता है। अगर ज्वारे की कम ग्रोथ हो तो इससे कुछ डरिए मत, ये माता का आपके लिए संकेत है कि आने वाले समय में आपको सावधानी से रहना होगा। अब जो पत्तियां हैं उसका क्या करें? देखिए, ये एक तरफ से माता जी का आशीर्वाद है। इनमें से कुछ पंक्तों को तोड़कर आप मंदिर में भगवान के सामने रखें। बाकी का जो ग्रीन पार्ट है उसे आप सावधानी से कैंची से काटकर मिक्सी में डाल के उसका रस निकाल के उसका सेवन कीजिए। ये सेहत के लिए बहुत अच्छा है। सफ़ेद अंकुर के लिए सावधानी से खोजें, ये मिलना बहुत अपूर्व है, ज़्यादातर नहीं मिलता। अगर मिल जाए तो माता को अर्पण करके अपने मंदिर में हमेशा के लिए रखें। हरे अंकुर आपको बहुत मिलेंगे, ये आप माता को अर्पण कर दें। उसके बाद आपके घर के समीप किसी भी पीपल के पेड़ के पास इन अंकुर को एक गमले में रख दें। खेतरी के दाने प्रसाद रूप स्वीकार कर लें, इससे आयु बढ़ती है। चौकी पर से वस्त्र हटा दें। चौकी पर सादा चावल हो तो उसे भगवान के प्रसाद के लिए उपयोग कर सकते हैं। अगर उसमें अक्षत की तरह हल्दी कुमकुम मिला दिया है तो मछली या पक्षी को खिलाने के लिए अलग रख दें। सुपारी, फल और मिठाई प्रसाद की तरह सेवन करें। कलश में आम के पत्तों को हटा दें। उनमें से दो पत्तों के साथ कलश के जल को छिड़क सकते हैं। कलश का जल पहले अपने ऊपर छिड़कें, फिर घर के अन्य सदस्यों पर। कलश का जल घर के चारों कोनों पर छिड़के और अपनी मनोकामना करते रहें। कलश का ये पवित्र पानी घर में नकारात्मक ऊर्जाओं को दूर भगाता है। इस जल का सेवन करें, स्वास्थ्य अच्छा होगा। पानी अगर बच जाता है तो इसे किसी फूल के गमले में चढ़ा दें, या तो बरकत या पीपल के पेड़ को भी चढ़ा सकते हैं।
तुलसी के पेड़ में इसे ना चढ़ाएं। कुछ लोग मानते हैं कि इसे नहाने के पानी में मिलाकर उपयोग कर सकते हैं ताकि हम पर पड़ी नर दृष्टि मिट जाए, लेकिन ऐसे ना करिए। ये भगवान को अर्पण किया गया जल है, इसे आपने अपने ऊपर छिड़क लिया, ये पर्याप्त है, सारे दोष मिट जाएंगे। कलश में पड़े सिक्के को तिजोरी में रखें, ये आपके घर समृद्धि लाएंगे। कलश पर बंधा कलावा बाजू या गले में धारण कर सकते हैं, ये कवच का काम करेगा। माँ से लिया गया नारियल पुण्य प्रतापी होता है। कलश पर रखा नारियल अपनी पत्नी या अपनी बहन की गोद में ही रखें, इसे फोड़ा नहीं जाता। माता को अर्पण किए गए वस्त्र और गहने घर के महिलाओं में बांट दें। नारियल, दक्षिणा और चौकी के वस्त्र को किसी ब्राह्मण या मंदिर के पंडित को दान दीजिए। navratri की ये पूजा कलश विसर्जन से संपूर्ण होता है। नदी या तालाब में उनका प्रणाम करके ये मंत्र जापते हुए बहा दें। Om Shreem Shreem Kloom Hoom. अगर ऐसा करना संभव नहीं है तो अपने घर के किसी पौधे के गमले में उसके मिट्टी में दबा दें। अखंड ज्योति जो आपने जलाई है उसमें और घी ना डालें, उसे अपने आप से ही बुझ जाने दीजिए। कलश के साथ ही अखंड ज्योति को भी बहा दिया जाता है, चाहे तो आप उसे घाट पर छोड़ दें। दोस्तों, इससे वीडियो समाप्त होता है। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में प्लीज़ पूछिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। धन्यवाद।